नमस्कार। आज का पाठ है पहलवान की ढोलक और इसके लेखक हैं फणीश्वरनाथ रेणु। रेणु जी की प्रतिनिधि कहानियों में से एक कहानी यह भी है और जैसा कि उनके लेखन में हम देखते हैं कि पात्रों और परिवेश का बहुत ही सच्चा चित्रण करते हैं, वैसा ही इस कहानी में भी आपको देखने को मिलेगा। उन्होंने गद्य में संगीत पैदा कर दिया है। ढोलक की उठती गिरती आवाज़ और पहलवान के क्रियाकलापों का बेहद सुंदर सामंजस्य इस कहानी में देखने को मिलता है। रेणु जी की यह कहानी इस बात पर भी प्रश्न उठाती है कि आज बदलते समय के साथ हमारी लोक कलाएँ लुप्त होती जा रही हैं। भारत पर इंडिया छा रहा है। पूरी की पूरी व्यवस्था बदल जाती है जब भी सत्ता परिवर्तन होता है और उस पर सभ्यता के नाम पर एक नई व्यवस्था यानी एक नया सिस्टम आ जाता है। नई व्यवस्था के आने पर यानी नया सिस्टम आने पर लोक कलाएँ अप्रासंगिक हो जाती हैं, अर्थात इरेलेवेंट हो जाती हैं। और ऐसे में लोक कलाकार अपनी जीविका के लिए कहाँ जाएँ? व्यवस्था की बद इंतजामी के चलते न जाने कितनी लोक कलाएँ अब धीरे धीरे ख़त्म हो रही हैं, क्योंकि लोक कलाकार जो इन्हें जीवित रख सकते हैं, उन्हें अपनी जीविका के साधन के लिए कोई और तरह के रोज़गार अपनाने पड़ते हैं। तो हम इन्हें जीवित रखने के लिए, उनकी प्रासंगिकता को बनाए रखने के लिए क्या कर सकते हैं, यही प्रश्न इस पाठ को पढ़ने के बाद उठते हैं। पाठ शुरू करते हैं और इस पाठ को सरल शब्दों में मैं अल्पना वर्मा प्रस्तुत कर रही हूँ। पाठ पढ़ने के बाद हम कुछ प्रश्नोत्तर भी देखेंगे। पाठ के शुरू में लेखक ने एक गाँव का ज़िक्र किया है जिसमें महामारी फैली हुई है। लोग हैजे और मलेरिया से पीड़ित हैं। जाड़े का दिन है, अमावस की रात है और यह रात इतनी खामोश है कि वहाँ डर का साम्राज्य स्थापित सा प्रतीत होता है। ऐसा लगता है कि जैसे प्रकृति भी इस गाँव के दुख में दुखी है और जो सिसकियाँ, जो आहें, जो पुकार माँ कहकर बच्चे पुकारते हैं, उनके कमज़ोर स्वर या हे राम, हे भगवान की जो आवाज़ें आती हैं, वे पुकार उन सबको यह रात अपने अंदर छुपाने की कोशिश कर रही है, दबाने की कोशिश कर रही है।
शायद वह इसके दुख को समझ पा रही है और कहते हैं कि अगर प्रकृति में कहीं कोई तारा, कोई भावुक तारा इस गाँव के दुख से दुखी होकर यहाँ मदद के लिए आना चाहता है तो उसकी ज्योति और शक्ति भी रास्ते में ख़त्म हो जाती है। अर्थात इतना भयंकर रूप से यहाँ मौत का तांडव हो रहा है। और साथ ही साथ कहते हैं रात की खामोशी को सिर्फ सियारों का रोना और उल्लुओं की डरावनी आवाज़ ही तोड़ पाती है। आगे भी बताते हैं कि कुत्तों में परिस्थिति को ताड़ने की विशेष बुद्धि होती है। वे समझ जाते हैं कि किस तरह का वातावरण है और क्या हो रहा है। इसीलिए रात होते ही वे सभी रोने लगते हैं, गाँव के दुख में अपना स्वर मिला लेते हैं। रात्रि अपनी भीषणता के साथ चलती रहती है और इस भीषणता को ताल ठोक कर ललकारती रहती है सिर्फ पहलवान की ढोलक। अर्थात इस निस्तब्धता यानी इस खामोशी में भी पहलवान की ढोलक ही एक ऐसी है जो संध्या से लेकर प्रातःकाल तक एक ही गति से बजती रहती थी। चटधा गिड़धा चटधा गिड़धा, अर्थात आजा भिड़ जा आजा भिड़ जा, जैसे कि मौत को टक्कर देना चाहती है। बीच बीच में चटाक चटधा चटाक चटधा, यानी उठा कर पटक दे उठा कर पटक दे। और इस तरह की आवाज़ें लोगों में जो निराश हो चुके थे, ना जाने कितने अपनों को खो चुके थे, उनमें अब क्षमता नहीं थी, शक्ति नहीं थी, ना कोई सांत्वना देने वाला था, ना उनमें इतनी क्षमता थी कि किसी को सांत्वना दें। तो ऐसे मृत गाँव में संजीवनी शक्ति भरने वाली सिर्फ पहलवान की ढोलक की आवाज़ हुआ करती थी। कौन था यह पहलवान? यह था लुट्टन सिंह पहलवान। अब उसके बारे में आगे लेखक बता रहे हैं कि उसका बचपन कैसा था और किस तरह से वह लुट्टन सिंह पहलवान बना। लुट्टन खुद के लिए कहा करता था कि होल इंडिया उसे जानता है और लेखक के अनुसार यह होल इंडिया उसका अपना जिला होगा, उसकी सीमा तक ही उसका होल इंडिया होगा। उस जिले में तो उसे सभी जानते थे। अब जानते हैं लुट्टन के बचपन के बारे में। लुट्टन के माता पिता उसे नौ साल की उम्र में ही अनाथ बना गए थे, लेकिन अच्छा यह हुआ कि उसकी शादी हो चुकी थी और उसकी विधवा सास ने ही उसे पाल पोस कर बड़ा किया। तो वह गाय चराता था, घी दूध पीता था, कसरत किया करता था। अब उसे यह देखकर अच्छा नहीं लगता था कि गाँव के लोग उसकी सास को तरह तरह की तकलीफें देते हैं और तब उसने गाँव के लोगों से बदला लेने के लिए पहलवान बनने की ठानी। युवा अवस्था आते आते गाँव में उसे अच्छा खासा पहलवान माना जाने लगा था। कुश्ती उसने सीख ली थी।
कहानी के अगले हिस्से में हम एक ऐसी घटना को देखते हैं जिसने पहलवान लुट्टन के जीवन की दिशा बदल दी। एक बार श्यामनगर मेला वह दंगल देखने के लिए गया और पहलवानों की कुश्ती दांव पेच देखकर उसे नहीं रहा गया और उसने भी बिना सोचे समझे वहाँ चाँद सिंह नामक एक पहलवान को चुनौती दे दी। चाँद सिंह जो अपने पहलवान गुरु बादल सिंह के साथ पंजाब से यहाँ आया था और उसे शेर के बच्चे का टाइटल भी मिल गया था। श्यामनगर के राजा उसे अपने यहाँ पहलवान, राज पहलवान रखने की भी सोच रहे थे। ऐसे में जब उसे चुनौती मिली तो उसने स्वीकार कर ली और लुट्टन जब चाँद सिंह से भिड़ा तो पहले ही बार में गिर गया और उठकर जब खड़ा हुआ तो सबने शोर मचाना शुरू किया कि ये तो मर जाएगा। राजा ने कुश्ती रोकी, उसे दस रुपए का नोट दिया और कहा कि तुम घर चले जाओ, लेकिन लुट्टन ने माना नहीं और उसने राजा की अनुमति लेकर दंगल में कुश्ती लड़ी और सभी की उम्मीदों के विपरीत उसने चाँद सिंह को चित्त कर दिया और इस पूरी कुश्ती के दांव पेच वह ढोल की आवाज़ के अर्थ के अनुसार करता रहा। जो भी उसने दांव पेच लगाए, ढोल की आवाज़ उसकी ताल को समझकर, जैसे चटाक चटधा चटाक चटधा जब सुनाई देता तो उसका अर्थ वह लगाता, उठा पटक दे, उठा पटक दे, धिना धिना धिक धिना सुनकर उसको अर्थ समझ में आता, चित्त करो चित्त करो। तो इस तरह से उसने ढोल को अपना गुरु मानते हुए, उसके निर्देशों का पालन करते हुए यह कुश्ती जीती और उसे राजा ने प्रसन्न होकर राज पहलवान बना दिया और साथ ही साथ लुट्टन से वह लुट्टन सिंह हो गया। राजपंडितों और मैनेजर ने आपत्ति की, तब राजा ने कहा उसने क्षत्रिय का काम किया है, इसलिए उसका नाम लुट्टन सिंह होगा। इस तरह राजा का संरक्षण मिलने के बाद उसे अच्छा खाना भी मिलता था, व्यायाम करने की सुविधाएँ भी मिलती थीं। साथ ही साथ नामी गिरामी पहलवानों को उसने हराया, काला खान नामक एक प्रसिद्ध पहलवान को भी उसने हराया। इस तरह लुट्टन पर राजा की स्नेह दृष्टि बनी रही और राजा उसे किसी से लड़ने भी नहीं दिया करते थे। वह एक दर्शनीय जीव बनकर वहाँ उनके दरबार में रहा करता था। लुट्टन के अपने दो बेटे थे, उन्हें भी उसने कुश्ती में दक्ष कर दिया था, उन्हें भी पहलवान बना दिया था और लोग यही कहते थे कि बाप से भी बढ़कर निकलेंगे ये दोनों बेटे। लुट्टन के जीवन में ढोलक का बहुत महत्व है और वह अपने बच्चों को भी कहता था कि ढोलक की आवाज़ पर पूरा ध्यान देना, मेरा गुरु अगर कोई है तो सिर्फ ढोल है, कोई और नहीं, और ढोल की आवाज़ के प्रताप से ही मैं पहलवान हुआ हूँ। ऐसी बातें कहकर वह हमेशा उन्हें ये समझाया करता था कि दंगल में उतर कर सबसे पहले ढोलों को ही प्रणाम करना, और साथ ही साथ उन्हें और भी व्यावहारिक शिक्षाएँ दिया करता था।
लेकिन पंद्रह साल बीतने के बाद जब राजा जो वृद्ध हो गए थे, उनकी मृत्यु हो गई तो नए राजकुमार ने, यानी उनके बेटे ने, जो विलायत यानी बाहर विदेश से पढ़कर आए थे, उन्होंने अपना राज्य संभाल लिया। और हुआ यह कि जैसे ही नई व्यवस्था आई, नए परिवर्तन हुए, उसमें राजकुमार को कुश्ती में कोई दिलचस्पी नहीं थी। उसने जब पहलवान और दोनों बेटों का जो भावी पहलवान जिनका नाम दिया गया है तो उनका जब खर्चा सुना तो उसने कहा टेरिबल और मैनेजर तो चाहता ही ऐसा था, शायद शुरू से ही पसंद नहीं करता तो उसने भी कहा हॉरिबल। यहाँ से कहानी एक नया मोड़ लेती है। लुट्टन की कोई जगह अब राज दरबार में नहीं थी। वह अपनी ढोलक उठाए दोनों बेटों के साथ गाँव लौट आता है। गाँव वाले उसके लिए गाँव के छोर पर एक झोपड़ी बाँध देते हैं। साथ ही साथ उसके खाने पीने का खर्चा भी देते हैं और इसके बदले में वह गाँव के नौजवानों को और चरवाहे जो होते थे उनको पहलवानी सिखाने लगा। अब यह कितने दिन चलता? गाँव गरीब था। गाँव के लोग पहलवानी, कुश्ती क्या खाकर करेंगे? इसलिए धीरे धीरे उसका स्कूल खाली हो गया। अब वह अपने बेटों को ही कुश्ती सिखाया करता था और इसमें उसकी ढोल का महत्वपूर्ण रोल रहता था। उसकी ढोल की थाप पर वह कुश्ती के दांव पे सिखाया करता था। उसके बेटे भी दिन भर मजदूरी करते थे, कमाते थे और जो लाते थे उसी से घर चलता था और शाम को वे कुश्ती के दांव पे सीखना जारी रखते थे। लेकिन यह भी बहुत दिन नहीं चला। गाँव में एक बार सूखा पड़ गया, बहुत समय तक बारिश नहीं हुई, अन्न भी खत्म हो गया और हाहाकार मच गया जब गाँव को हैजे और मलेरिया ने जकड़ लिया। घर घर में बीमारी ने अपने पाँव जमा लिए। भूखमरी, गरीबी और उपचार न मिलने के कारण गाँव में से दो या तीन लाशें हर रोज उठ रही थीं। घर के घर खाली हो रहे थे, गाँव सुनसान हो रहा था, लोगों का मनोबल टूट गया था, इतनी बुरी हालत हो रही थी। और ऐसे में सिर्फ़ पहलवान की ढोलक थी जो जब सुनाई देती थी तो लोगों को एहसास होता था कि हाँ हम ज़िंदा हैं। उन्हें जीवित रहने का, उनके लिए संजीवनी का कार्य करती थी पहलवान की ढोलक। अब कहानी का बहुत ही मार्मिक दृश्य यहाँ आता है कि दोनों बेटे पहलवान के, वे भी मरणासन हैं, बीमारी के चपेट में हैं और जब वे मर रहे होते हैं तब वे अपने पिता से ढोलक बजाने के लिए कहते हैं और पहलवान ढोलक बजाता है, रात भर बजाता है और सुबह देखता है कि दोनों बेटे पेट के बल गिरे हैं, अर्थात वे चित्त नहीं गिरे, उन्होंने हार नहीं मानी। इसे देखकर वह कहता है कि दोनों बहादुर गिर पड़े।
और अपने दोनों बेटों को कंधों पर ले जाकर नदी में बहा देता है। लोगों ने सुना तो आश्चर्यचकित रह गए। न जाने कितनों की हिम्मत इसके बाद टूट गई, लेकिन उसी रात पहलवान ने फिर ढोलक बजाई और लोगों ने उसकी हिम्मत की दाद दी। इस घटना के चार पाँच दिनों बाद एक रात को ढोलक की आवाज़ सुनाई नहीं दी। तब पहलवान के कुछ शिष्यों ने जाकर सुबह देखा तो देखा कि उसकी लाश चित्त पड़ी है। चित्त पड़ी है कहने का अर्थ यहाँ लेखक यह कहना चाहता है कि पहलवान ने बहुत कोशिश की, लेकिन वह भी अपनी ज़िंदगी से हार गया, मौत जीत गई। आँसू पोंछते हुए एक शिष्य ने यह कहा कि गुरुजी कहा करते थे कि जब मैं मर जाऊँ तो चित्त नहीं, मुझे पेट के बल चिता पर सुलाना और चिता सुलगाने के समय ढोलक बजा देना। वह आगे नहीं बोल पाया। तो इस तरह एक पहलवान जो दूसरों को संजीवनी देता था, दूसरों की हिम्मत बढ़ाता था, अंत समय उसकी खुद की हिम्मत टूट गई और वह मौत से हार गया, मौत जीत गई। तो यह थी कहानी पहलवान की ढोलक और अब देखते हैं इसके कुछ प्रश्न उत्तर। लुट्टन को पहलवान बनने की प्रेरणा कैसे मिली? लुट्टन जब नौ साल का था तो उसके माता पिता का देहांत हो गया था, लेकिन उसकी शादी हो चुकी थी। लुट्टन को उसकी विधवा सास ने पाल पोस कर बड़ा किया। उसकी सास को गाँव वाले परेशान करते थे तो उनसे बदला लेने के लिए उसने पहलवान बनने की ठानी। कसरत की, घी दूध पिया और कुश्ती के दांव पे सीखे और इस प्रकार वह पहलवान बन गया। अगला प्रश्न, लुट्टन सिंह राज पहलवान कैसे बना? तो एक बार श्याम नगर में राजा ने, वहाँ के राजा ने कुश्ती का आयोजन किया था। वे कुश्ती के शौकीन थे। तो इस दंगल को देखने लुट्टन सिंह भी पहुँचा। चाँद सिंह नामक पहलवान जो शेर के बच्चे के नाम से प्रसिद्ध था और उससे कोई भी भिड़ने की हिम्मत नहीं कर सक, करता था, उसे लुट्टन सिंह ने चुनौती दी और चाँद सिंह से भिड़ गया। ढोल की आवाज़ सुनकर लुट्टन को और भी अधिक जोश आया और उसने अपनी पहलवानी के दांव पेच से चाँद सिंह को हरा दिया। इस पर राजा ने प्रसन्न होकर लुट्टन को राज पहलवान बना दिया। आशय स्पष्ट कीजिए, अंधेरी रात को आँसू बहाते हुए क्यों दिखाया गया है? गाँव में हैजा और मलेरिया फैला हुआ था। महामारी के कारण लोग मर रहे थे। हर ओर मौत का सन्नाटा था। ऐसा लगता था कि अंधेरी रात भी चुपचाप आँसू बहा रही है।
अब अगला प्रश्न देखते हैं जो दो तीन बार एग्ज़ाम्स में आया है, पिछले एग्ज़ाम्स में। दंगल में विजय होने के बाद लुट्टन सिंह की जीवन शैली में क्या परिवर्तन आया था? तो दंगल में विजय होने के बाद लुट्टन सिंह को राज पहलवान की उपाधि दे दी गई थी। अब वह राज दरबार का दर्शनीय जीव बन गया था। मेलों में घूमता, मतवाले हाथी की तरह झूमता हुआ और दुकानदारों से बात किया करता था। उसकी बुद्धि बच्चों जैसी थी, वह मासूम था, सीटी बजाता था, आँखों पे रंगीन चश्मा लगाए खिलौनों से खेलता हुआ वह राज दरबार में आता था। राजा साहब उसका बहुत ध्यान रखते थे और उससे लड़ने की आज्ञा किसी को भी नहीं दिया करते थे। अगला प्रश्न, यह भी तीन चार बार आया हुआ है। लुट्टन सिंह का गाँव किन बीमारियों की विभीषिका से थर-थर कांप रहा था? तो लुट्टन सिंह का गाँव सर्दी में फैले हुए हैजे और मलेरिया की बीमारियों से ग्रस्त होकर शिशु की तरह कांप रहा था। किसी भी गांववासी की आह, रुदन, चीखों और सिसकियों के अतिरिक्त कोई और आवाज़ सुनाई नहीं दिया करती थी। तो इस तरह से आप लिख सकते हैं, इसको अंक के आधार पर आप छोटा बड़ा कर सकते हैं। पहलवान की ढोलक की उठती गिरती आवाज़ बीमारी से दम तोड़ रहे ग्रामवासियों में संजीवनी का संचार कैसे करती थी? तो इसका उत्तर इस प्रकार होगा कि पहलवान की ढोलक ग्रामीणों को एक आंतरिक शक्ति देती थी, उनका मनोबल बढ़ाती थी। उन्हें यह संदेश देती थी कि हँसते हँसते भी मृत्यु को गले लगाया जा सकता है। और महामारी की चपेट में पहलवान के दोनों बेटे भी मर चुके थे, भगवान को प्यारे हो चुके थे, फिर भी वह ढोलक बजाने का क्रम जारी रखे हुए था। उसका मनोबल नहीं टूटा था और वह अपनी ढोलक के माध्यम से सारे गाँव वालों को जीवन की शक्ति देता था। इसी से मिलता जुलता प्रश्न है जो कई बार पिछले सात आठ सालों में पूछा जा चुका है। गाँव में महामारी फैलने और अपने बेटों के देहांत के बावजूद लुट्टन पहलवान ढोल क्यों बजाता रहा? तो इसका उत्तर जो अभी मैंने उत्तर बताया था पहले वाले प्रश्न का, उसी के आधार पर लिख सकते हैं कि गाँव वालों में उत्साह का संचार करने के लिए वह ऐसा किया करता था। इसके साथ ही यह पाठ समाप्त होता है। आशा है यह आपको पसंद आया होगा। धन्यवाद।